Hello students, welcome to PVR study. बच्चों आपको बता दें कि आपका नाइन्थ का मैथ लगभग ख़त्म हो चुका है। आप कैसे देखेंगे सारा क्लास, ध्यान दीजिए। ऊपर आप PVR Study ऐसे लिख के सर्च करोगे, ठीक है, स्पेलिंग देख लो, PVR Study math भी सर्च कर सकते हो, कुछ भी आप लिख के सर्च कर सकते हो ऐसे ही, तो आपको चैनल मिल जाएगा सबसे ऊपर। इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद कुछ नहीं करना, नीचे ऐसे आना है। नीचे आने के बाद अगर आप देखोगे ध्यान से, यहाँ पे शॉर्ट्स वीडियो है, उसके नीचे आना, कंप्लीट BASIC_MATH वाला है, और उसके नीचे ऐसे जाना, यहाँ देखो क्लास नाइन्थ एंड टेंथ लिखा है ना, तो इसमें देखो टेंथ का या नाइन्थ का है, इस पर आप नाइन्थ पे क्लिक करोगे। जैसे इस पर क्लिक करोगे आप देखो इसमें सारे वीडियोज सेवेंटी सेवन क्लास है, ठीक है, आप इन्हें देख सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। तो एक एक क्लास रिवीजन होंगी ये बात से, आपका पूरा कोर्स लगभग ख़त्म हो गया। कुछ चैप्टर जो बचे हैं, दो तीन चैप्टर, उनके वीडियो आपको सप्ताह में तीन दिन मिल जाएंगे, ठीक है। तीन दिन मतलब जान रहे हो आप, आ, अगले तीन दिन यानी बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार को आपकी नई क्लासें होंगी। तो उसके पहले आप लोग इन सबको रिवीजन कर लीजिए, बहुत अच्छे से पढ़ाया गया है, सारी क्लासें हैं, सैकड़ों क्लासें, आप इन्हें देखिए। धन्यवाद।
हम्म आज हम पढ़ेंगे बिल्कुल शुरू से नंबर सिस्टम यानी संख्या पद्धति। UP board, CBSE board, Jharkhand board, Bihar board या फिर एमपी बोर्ड, राजस्थान बोर्ड, किसी भी बोर्ड के बच्चे हैं, जो एनसीईआरटी पैटर्न होता है वो सब में वही होता है, किसी में अलग नहीं होता है। तो ये मत सोचना कि हमारा तो अलग बोर्ड है, हमारा तो कुछ और होगा। आप सभी बच्चे ये बताओ, तुम लोग की किताब में पहला चैप्टर नंबर सिस्टम या संख्या पद्धति है या नहीं? बोलो। अगर है तो बोलो हाँ, हाँ बोलो, हाँ बोलो है। तो बच्चा हो, कोई भी बोर्ड है आपका, नंबर सिस्टम आपको पढ़ना ही है, संख्या पद्धति आपको पढ़ना है। संख्या पद्धति में आपको नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्या, और वो कौन सा होता है, integer, even number, odd number यानी सम विषम पूर्णांक, ये सारी संख्याएं हमें पढ़ना है, प्राकृतिक संख्याएं वगैरह, है ना। तो सब में वही है, किसी में ऐसा नहीं है कि कुछ दूसरा हो, सभी में वही है। तो आज हम देखेंगे, <clears throat> पहली क्लास है आपका एक प्रकार से इंट्रोडक्शन है। हाँ समझो इधर साइड में भाई ध्यान से, यहाँ दिख रहा है ना। आज आपका ये इस सेशन का लाइव फर्स्ट है 2021-22 का, नंबर सिस्टम, हिंदी में भी लिख लो, संख्या पद्धति, संख्या पद्धति। अब ध्यान दो इधर साइड में बच्चों, संख्या पद्धति आप जानते हो क्या होता है?
सभी जानते हो संख्या के पीछे तो पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसके आगे ही पढ़ाना है जो आपकी किताब में है। तो ये आपका इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है आज। इंट्रोडक्शन मतलब जानते हो, जिसको कहते हैं एक प्रकार से परिचय। आज आपका बिल्कुल शुरू से नाइन्थ का मैथ शुरू हो रहा है, तो पहले आप इस चैप्टर का परिचय करोगे, ठीक है। परिचय में हम पढ़ेंगे बच्चों, चैप्टर का क्या नाम है मालूम है? नंबर सिस्टम। तो हम इनसे आज आपका परिचय करवाएंगे कि आखिर ये संख्या पद्धति क्या है, संख्या पद्धति में क्या-क्या पढ़ना है। लेकिन उसके पहले सभी बच्चे इस क्लास को शेयर करके आओ। पहले बच्चे हंड्रेड के ऊपर होंगे तभी पढ़ाएंगे, नहीं तो पढ़ाएंगे नहीं, बंद कर देंगे, याद रखना। अभी चौंतीस बच्चे कम हैं, जल्दी से सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करके आओ। Sadhu express, Sadhu express Sonu official, हाँ बच्चा ठीक है। शिवरात्रि साहनी इनका नाम है, सॉरी माफ़ी चाहते हैं, शिवरती साम नाम है इनका, बहुत अजीब टाइप का है भाई, मुझे दिख नहीं रहा, बहुत छोटा छोटा दिख रहा है। रोहित, देसी म्यूजिक, पीके, प्रियंका सिंह, अमित साहू। कुछ लोग सोच रहे होंगे नाम ही नहीं पढ़ पा रहे, अजीब टाइप का नाम है। देखो इधर, आ, तो इंट्रोडक्शन में क्या क्या पढ़ेंगे यहाँ पे समझो बच्चों। आज हम इसमें पढ़ेंगे सबसे पहले नेचुरल नंबर, क्योंकि हम नंबर के बारे में डिस्कस करेंगे। नेचुरल नंबर आप लोग जानते होंगे, नंबर जिसे प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्राकृतिक संख्या। आप सभी इसके बारे में जानते हो कि नेचुरल नंबर क्या होता है? बताओ जल्दी बताओ सभी बच्चे, क्या आप जानते हो प्राकृतिक संख्या क्या है, जानते हो कि नहीं? What is natural number, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सभी बच्चे पहले शेयर करके आओ, हंड्रेड बच्चे होने चाहिए फिर हम स्टार्ट करें, नहीं तो मज़ा नहीं आएगी। मैंने आपसे कई दिन पहले प्रॉमिस किया था, पाँच दिन पहले, कि एक जुलाई को शुरू से पढ़ाएंगे, लेकिन बच्चे आप लोग हंड्रेड पार करोगे, हंड्रेड के नीचे रहेंगे तो हम नहीं पढ़ाएंगे। आप अपने दोस्तों को शेयर करके आओ फटाफट, देर ना करो, व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, अरे तुम बहुत कुछ करते हो नाइन टेंथ में, मुझे मालूम है क्या क्या करते हो, हर जगह शेयर कर दो। हाँ वैसे फर्जी ग्रुप बनाते रहते हो, क्लास नाइन्थ का ग्रुप बना के शेयर कर दो ना। चलो, प्रियांशु पांडे, सौरभ, मोनू, मनोज, ठीक है बच्चा। देखो बहुत गर्मी है, एसी वगैरह यहाँ सब गड़बड़ है, पंखा बहुत धीमे चल रहा है, वोल्टेज लो है तो दिक्कत है।
वर्षा सिंह बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। बस थोड़ा सा ही हम लोग दूर हैं टारगेट से, बिल्कुल थोड़ा सा दूर हैं। 75 प्लस हो चुके हैं, मात्र 25 बच्चे और बचे हैं। 100 पार कर दो फटाफट, शुरू किया जाए, जल्दी करो। बस हमें दो मिनट और वेट करना है। सभी बच्चे जल्दी से शेयर कर दो बच्चों, 100 पार कर दो बस फटाफट। देखो समझो, आज पहली क्लास है, कल से सभी जान जाए ना। नेचुरल नंबर सबसे पहले पढ़ोगे, नेचुरल नंबर को प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। तो बच्चों प्राकृतिक संख्या के बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे मालूम है? एक एक पढ़ते चलें क्या? नहीं, सारा टाइटल डाल दो। होल नंबर, नेचुरल नंबर के बाद पढ़ोगे होल नंबर। इसे क्या बोलते हैं? होल मतलब होता जानते हो, पूर्ण, पूर्ण संख्या। आप लोग इसके बारे में जानते हो तो बताओ, पूर्ण संख्या क्या होती है? उसके बाद इंटीजर, इंटीजर यानी पूर्णांक। ये सब क्या हैं, क्या आप जानते हो इनके बारे में? कमेंट करके बताओ बच्चा। चलो, जानते हो इनके सबके बारे में कि नहीं जानते हो? यार क्लास शुरू किया जाए ना। हम्म? क्या चाहते हो भाई? शेयर करके आ जाओ बाबू जल्दी से, पहली क्लास है। अगर बच्चे हंड्रेड भी नहीं रहेंगे तो फिर हम कैसे पढ़ाएंगे? एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा बताओ। हम्म, फिर वही हम पंद्रह मिनट पढ़ाएंगे, अब पच्चीस बच्चे रहेंगे, पैंतीस बच्चे हो गया। अगर आप चाहते हो कि एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे क्लास चले तो कम से कम सौ सौ दो दो सौ बच्चे तो लाओ ना। आपको कहीं पकड़ के किसी का गुट्ठी पकड़ के गिरा के नहीं लाना है, उसको भेज दो, नाइन्थ में पढ़ता होगा, कह दो बच्चा अगर तुम्हें अपना फ्यूचर चाहिए, भविष्य में कुछ बनना है, हम्म, नौकरी छोकरी हासिल करना है तो आओ पढ़ो। चलो चलें। पूर्णांक मतलब इंटीजर। इंटीजर क्या होता है सबके बारे में डिस्कस करेंगे, तो शुरू किया जाए भाई। फटाफट शेयर करके आओ, तब तक हम खड़े हैं। चलो, जब तक हंड्रेड पार नहीं करोगे हम पढ़ाएंगे ही नहीं। चलो हर एक बच्चा शेयर करेगा और लाइक भी करेगा। चलो फटाफट सभी लाइक करो और शेयर करो तुरंत। आज पहली क्लास है ना, सभी बच्चे लाइक करें जितने जुड़े हैं, और इसे शेयर कर दो फटाफट, बच्चे आ जाएं। बस मैं शुरू करूँ ना, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो बाबू? हाँ, किसके इंतजार में हो? अपने व्हाट्सएप ग्रुप में आपके जो नाइन्थ के बच्चे हैं, टेंथ के, कोई भी हो, नंबर सिस्टम संख्या पद्धति सबके लिए इंपॉर्टेंट है। आज का इंट्रोडक्शन पार्ट किसी भी क्लास का बच्चा हो सबके लिए है। जो कंपटीशन की तैयारी कर रहा होगा आपका भैया दीदी, अंकल आंटी, भाभी, हाँ सबके लिए है, क्योंकि नंबर सिस्टम पढ़ेंगे ना हम, आपके क्लास का थोड़ी पढ़ने जा रहे हैं। ये इंट्रोडक्शन है कि आपके क्लास पे है उसी पर, नाइन्थ पे, लेकिन ये सबके लिए है। समझ रहे हो ना? जैसे तुम लोग आलू खाए हो, आलू का समोसा भी बनता है, हम्म, टिकिया भी शायद बनता है ना, पकौड़ा भी बनता है, हाँ सब्जी भी बनती है, पराठा भी बनता है। तो वैसा एक प्रकार से ये क्या है जान लो, आलू है। इसका बहुत कुछ बनता है, बहुत कुछ बनता है इसका। कंपटीशन में भी जाता है ये, एकेडमिक में भी जाता है। ठीक है, बहुत अच्छे। टारगेट में केवल सत्रह कम है, ओनली सत्रह कम है। एल एफ, ठीक है बच्चा, Saurabh, Ranju, Vishal, L F, Laila Y T इनका नाम है, आदित्य यदुवंशी। भाई थोड़ा सा कम है बस, ओनली थर्टीन कम है यार। तुम लोग जो चाहोगे ना सब कुछ कर सकते हो, युवा पीढ़ी हो, हाँ दम है हम में। मैंने तो हंड्रेड कहा, आप थाउजेंड भी जोड़ सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। टाइम वेस्ट ना करो, फटाफट सभी शेयर कर दो जल्दी से, हम शुरू करें क्योंकि बस सौ बच्चे मैंने टारगेट रखा है, ओनली हंड्रेड। चलो चलो चलो, आपके घर वर में मोबाइल है दो चार तो उसमें भी चला दो, मुझे हंड्रेड दिखना चाहिए बस। तीन मोबाइल है उसमें भी चला दो। और आपकी वाली जो है ना, मतलब समझ रहे हो, और आपके वाले जो हैं उन सबको भी ले आओ, सबको ले आओ। चलो अच्छा दस का चलेगा बच्चा पंद्रह जुलाई से हमारी कोशिश है, देखो उसके पहले भी चल सकता है। कक्षा दस का लाइव पंद्रह जुलाई से या उसके पहले भी चलवा सकते हैं। सुबह आठ बजे चलेगा दस वालों का, लेकिन सुबह आठ बजे। बहुत अच्छे, बस ओनली दस बच्चे कम हैं। ठीक है, बहुत अच्छे। वर्षा सिंह, हर्षित, ठीक है बच्चा, अभी नहीं आएंगे सब, बाबू सोना कर रहे हैं भाई। बाबू सोना को लेके यहीं आ जाओ ना यार, पूरा हो गए बस, केवल पाँच बचे हैं, ओनली पाँच बचे हैं, केवल पाँच। फटाफट शेयर कर दो, दाब के एकदम शेयर कर दो ना, जबरदस्ती भेज दो, जिनको नहीं पढ़ना उनको भी भेज दो, कह दो आ जाओ तुम सब आ जाओ। हम्म चलो चलो। देसी म्यूजिक, क्रिस सिंह, अमित साहू, सुनीता पांडे, सुनीता जी, ये सब बोर्ड के लिए है। एनसीईआरटी पढ़ा रहे, UP board, CBSE board, Bihar board. भाई एक बात बताओ, मैं अगर गलत बोल रहा हूँ तुम लोग को लग रहा होगा ये सब में कैसे है, ये तो झूठ बोल रहा है। अपनी किताब खोल लो कक्षा नौ की, उसमें देखो नंबर सिस्टम है कहीं कि नहीं, देख लो संख्या पद्धति कहीं है कि नहीं, है ना, सबके किताब में है। कहीं से भी हो तुम, दिल्ली से, महाराष्ट्र से, यूपी से, झारखंड, तमिलनाडु, केरल, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, कर्नाटका, जम्मू कश्मीर, हर जगह से है। हाँ चलो फिर पूरा हो गए, हो गए पूरा। चलो फिर श्री गणेशाय नमः शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में।
तेरे गिरने में हार नहीं, तू इंसान है, अवतार नहीं। फिर उठ और फिर भाग, क्योंकि जीत संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। बहुत से अधिकांश बच्चे कक्षा नौ के हमारे पास ऐसे भी जुड़े होते हैं जो फेल हो गए होते हैं, जिनका कंपार्टमेंट वगैरह क्या होता है, हुआ होता है, बैक वगैरह हुआ होता है, मतलब कुछ नंबर से गड़बड़ हो जाते हैं। कहते हैं सर हम नाइन्थ में हैं, टेंथ में हैं, अभी हमें मैथ नहीं आती है। बच्चा देखो गवर्नमेंट के भरोसे ना रहो, ये तुमको दो साल से बिना परीक्षा के पास कर रहे हैं, विशेष रूप से यूपी बोर्ड वाले तुम्हारा गला काट रहे हैं धीरे धीरे, तेजी के साथ नहीं। हाँ मालूम है तुमको नाइन टेंथ में मान लो पास कर दिए, जो लोग पास हो गए, आगे करोगे क्या तुम लाइफ में? हाँ कुछ नहीं होने वाला है, बिना कंपटीशन के नौकरी मिलेगी नहीं, नौकरी मिलेगी नहीं तो छोकरी मिलेगी नहीं, और छोकरी मिलेगी नहीं तो बात आगे बढ़ेगी नहीं। हाँ चलो अब सुनो, हम लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ का मैथमेटिक्स बिल्कुल शुरू से। आज पढ़ने वाले हैं इंट्रोडक्शन। सबसे पहले पाठ का परिचय करना है। ये कक्षा नौ की गणित है, सभी बोर्ड के छात्रों के लिए है, यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड सबके लिए है, बिहार बोर्ड, झारखंड, केरल, कर्नाटक कोई भी बोर्ड है, अपनी किताब मिला लो, नंबर सिस्टम या संख्या पद्धति सब में दिया है। हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में बताएंगे, इसलिए जो बच्चे हिंदी भाषी राज्य से नहीं हैं उनको भी समझ में आएगा इंग्लिश में। देखो नंबर सिस्टम को हिंदी में संख्या पद्धति कहा जाता है बच्चों, नंबर सिस्टम को हिंदी में संख्या पद्धति कहा जाता है। संख्या पद्धति का हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। इंट्रोडक्शन का मतलब होता है हिंदी में परिचय करवाना। जैसे कहते हैं नहीं कोई आया है तो पहले अपना इंट्रोडक्शन दो। हाँ भाई तुम कहीं गए हो, आ, किसी कंपनी में गए, किसी ऑफिस में गए, तो पहले वहाँ जा कर के अपना इंट्रोडक्शन दिया जाता है। मान लो नौकरी के लिए गए हो, छोकरी के लिए गए हो, किसी काम से गए हो, भाई मैं, मेरा नाम अमित है, मैं महाराष्ट्र से हूँ, महाराष्ट्र में हमारा ज़िला कौन सा है, हाँ बताओ, मुंबई है, और हम भाई बता दो अपनी बारे में, यही इंट्रोडक्शन है। तो वैसे हम क्या करेंगे, नंबर सिस्टम का इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। नंबर सिस्टम में हम पढ़ेंगे कि इनका नाम क्या है, इनके गुण पर गुण क्या है, इनके भाई बहन कौन है, हाँ इनका वो कौन है, समझ रहे हो? देखो समझो तो बच्चों करना क्या है भाई, ये एल एफ लैला इसको ब्लॉक करो तो यार, ये दो बहुत डंडा कर दिया एकदम से। बेटा देखो एल एफ लैला, तुम पाँच मिनट के लिए जाओ, तुम पाँच मिनट के लिए निकल लो यहाँ से बेटा, ठीक है, पाँच मिनट के लिए निकल लो, तुम बहुत डंडा कर दिए एकदम, वही कमेंट पेस्ट किए जा रहा, पेस्ट किए जा रहा, पता नहीं कहाँ से पैदा हो गया ये। हाँ ऐसे ऐसे नालायक आ जाते हैं। तो आप लोग ये बताओ मुझे, नंबर सिस्टम में बच्चों आ, सबसे पहले बात करें अगर हम, तो ये नेचुरल नंबर क्या है जानते हो? नेचुरल नंबर क्या है? नेचुरल नंबर का मतलब जानते हो बच्चा? नेचुरल नंबर को बोलते हैं, क्या बोलते हैं? देखो मैंने लगा दिया स्लो मोड, अब तुम पंद्रह सेकंड के पहले दूसरा कमेंट पेस्ट ना कर पाओगे। चलो चलो खूब पटक लो, जितना मन करे उतना पटक लो अब तुम।
अब कमेंट कॉपी पेस्ट नहीं होगा बेटा, अब कॉपी पेस्ट नहीं होगा। नेचुरल नंबर मतलब प्राकृतिक संख्या। देखो वो संख्याएं तो नेचुरल होती हैं, मतलब प्राकृतिक होती हैं, एक प्रकार से नेचुरली होती हैं, जिन्हें किसी ने ना बनाया हो। अ, अगर हम मैथ की भाषा में बात करें और शॉर्टकट में बात करें तो ऐसे समझ लो, these number start from one to infinity. लिख लो, these number start from one to one to infinity. Infinity मतलब जान रहे हो, हिंदी वाले लिख लें कि प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या एक से लेकर के अनंत तक होती है। मतलब आप समझ गए प्राकृतिक संख्या क्या है, एक से लेकर के अनंत तक। अनंत का मतलब जिसका कोई अंत ना हो, मतलब कभी खत्म ही ना हो। जितना तक तुम गिनती जानते हो, तुम्हारे पापा जितने तक गिनती जानते हैं, तुम्हारे दादा जितने तक गिनती जानते हैं, उसके और आगे, मतलब दादा परदादा उसके और आगे। मतलब नेचुरल नंबर वो होती है, प्राकृतिक संख्या वो होती है जो एक से शुरू होती है लेकिन कभी खत्म नहीं होती है। समझ गए ना बच्चा? रॉक लेटेस्ट, ठीक है बच्चा, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। कॉपी पेस्ट नहीं होगा बच्चे, तुम नया नया कमेंट करोगे पंद्रह सेकंड बाद दोबारा आएगा। चलो जैनीस यादव, ठीक है बच्चे, वेरी गुड। एल एफ लैला बेटा पढ़ लो, पाँच मिनट बाद तुम कमेंट कर पाओगे। मिस्टर एल एफ लैला पढ़ लो बिट्टू। चलो अगला क्या है, होल नंबर। देखो ये सब जो लोग नहीं सीख रहे हैं, हल्के में ले रहे हैं ना, अरे गधों बाद में कुछ नहीं होगा, अभी चैप्टर करवाने लगेंगे ना तो तुम उसी में चाटा गट्टा इसे झूलते रहोगे, कुछ नहीं होगा। इनको सीख लो अच्छे से, सीरियसली पढ़ो। ये नहीं कि ये तो हमारी किताब में नहीं मिल रहा है, वन पॉइंट वन में पहला क्वेश्चन तो कुछ और दिया है, ये तो कुछ और पढ़ा रहे हैं। हाँ, ये परिचय करवा रहे हैं तुम्हारा। जैसे ऐसे मान लो कि तुम्हारी शादी हो रही है, अब जिस घर में जिस लड़का या जिस लड़की से शादी होगी, सबसे पहले वही तो नहीं होगा कि जाओगे तुमको थमा देंगे, लो बेटा ले जाओ। हाँ, सबसे पहले तुम्हारे घर वाले बात करेंगे, तुम बातचीत करोगे, पहले तुम्हारे दोनों तरफ देखी देखा होगी, सब कुछ सेटलमेंट होगा, बाराती बुलाओगे, पंडित बुलाओगे, तब मिलेगा ना। हाँ, तो बस वैसे क्या करना है, पहले तुमको एक्सरसाइज ही नहीं मिल जाएगा, पहले तुमको उसका परिचय करवाना है, उसके बारे में अध्ययन करना है, तब वन पॉइंट वन का क्वेश्चन करेंगे ना। समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, देखो इधर, तो पूर्ण संख्या क्या होती है? पूर्ण संख्या में आप ऐसे ही कह सकते हो, these numbers start from zero to infinity, मतलब ये थोड़ा एक कदम और पीछे हो जाते हैं। समझ रहे हो? जैसे पूर्ण संख्या के बारे में बात करें तो जीरो से लेकर के अनंत तक, कहाँ तक? अनंत तक। जीरो से लेकर के अनंत तक की संख्याएं क्या होती हैं? ये पूर्ण संख्याएं होती हैं। इसमें कुछ पढ़ना है नहीं, कुछ भी नहीं पढ़ना है, लेकिन तुमसे कहीं पूछा जा सकता है, ये बताओ।
होल नंबर कहाँ से शुरू होता है? जीरो से या वन से? बोलो। इंडियन आर्मी लवर बच्चा बताओ। लकी यादव, रोहित शर्मा। देखो अब पंद्रह सेकंड में कमेंट आ रहा, मज़ा आ रही ना, क्योंकि पंद्रह सेकंड में तब तक बीस कमेंट और आ जाते हैं, नहीं तो तुम ढाई डंडा कर देते, एकदम गंध मचा दिए थे उसी में कॉपी कर करके एक एक कमेंट। चलो तो ये समझ गए पूर्ण संख्या। अच्छा एक बात बताओ, पूर्ण संख्या कहाँ से शुरू होती है? बोलो, पूर्ण संख्या कहाँ से शुरू होती है? अगर कोई पूछे तो बताओगे होल नंबर यानी पूर्ण संख्या हमेशा जीरो से शुरू होती है। नेचुरल नंबर कहाँ से शुरू होती है? नेचुरल नंबर वन से शुरू होती है। नेचुरल नंबर को ऐसे भी समझ सकते हो आप, वो संख्याएं जिन्हें हम गिन सकते हैं, भौतिक रूप से महसूस कर सकते हैं, वो नेचुरल नंबर होती है। नेचुरल का मतलब ही समझ लो तुम। नेचुरल का मतलब ये होता है प्राकृतिक। जैसे पानी क्या है, नेचुरल है। अरे ऐसा नहीं कि वो बिसलरी उसलरी वाले ले जाके उसको फिल्टर फिल्टर कर देते हैं तो पानी बना दिए, नहीं, पानी कोई बनाएगा नहीं इंसान धरती पे, समझ रहे हो ना। पानी प्राकृतिक है, नेचुरल है। नदियाँ, कभी सुने हो कि प्रधानमंत्री मोदी जी दो नदी नहीं बना दिए? हाँ, नदियाँ क्या हैं? प्राकृतिक है, नेचुरल है। पहाड़, पर्वत, हम्म, हवा, ये सब क्या है? नेचुरल है। और तुम ये नहीं कहोगे हमारे पंखा में तो हवा निकलती है, पंखा हमारा है तो हवा हमारी है। अरे गधों, हवा चलता है, जब पंखा चलता है तो हवा उसमें भरी नहीं होती है, पीछे की हवा वो खींचता है, दाबता है, प्रेशर बना के आपकी तरफ फेंकता है, बाकी हवा बनाता नहीं है। तो उसी तरह से जो वन से लेकर इन्फिनिटी तक के नंबर हैं नेचुरल है, इन्हें किसी ने बनाया नहीं। लेकिन अब कहोगे तो फिर क्या शून्य को दादा बनाए थे तुम्हारे? हाँ, जीरो की खोज हुई थी, ये नेचुरल नहीं है। आपने पढ़ा होगा जीरो की खोज भारत में हुई थी, जानते हो कि नहीं? मिस्टर विनय यादव जानते हो? Saurabh Maurya, Rahul Pandey, Preeti Singh. Zero natural number नहीं है, जीरो की खोज भारत में हुई थी। जीरो एक प्रकार से एक बनाई हुई संख्या है, समझ रहे हो? हम्म, आर्यभट्ट ने खोजा था ना इसको। चलो अगला क्या है? इंटीजर। इंटीजर मतलब पूर्णांक। These number can be expressed in the form of, वो तो दूसरा हो गया। आ, इसे इंग्लिश में कैसे बोलोगे भाई? And their inverse. It includes natural number and their inverse. भैया हो सुनो सुनो, ये जो पूर्णांक है ना, ये भी नेचुरल नंबर ही है। पूर्णांक जो है ये नेचुरल नंबर ही है, इंटीजर वाला है ये, लेकिन ये इनवर्स को भी शामिल करता है। माइन मतलब ऐसे समझो, जैसे इसमें कहते थे वन से लेकर इन्फिनिटी तक, एक से अनंत तक नेचुरल नंबर होता है। तो बच्चा इसमें क्या होता है ना बाबू, इसमें माइनस अनंत से क्या कहोगे, ये अनंत का चिन्ह होता है। अरे आठ जैसे बन गया, ऐसे नहीं होता है, रुको थोड़ा सा।
इसकी परिभाषा लिख लो पूर्णांक की, माइनस अनंत से प्लस अनंत तक की सभी संख्याएं क्या कहलाती हैं? इंटीजर कहलाती हैं, पूर्णांक कहलाती हैं। इंग्लिश में लिख लो, इंटीजर्स में it includes natural numbers and their inverse. Okay, देखो रेगुलर क्लास रात के नौ बजे, सॉरी सात बजे होगी, हर दिन याद रखना। सैटरडे को टेस्ट लेंगे और पटक पटक के मारेंगे, अगर नहीं बता पाओगे तो ब्लॉक कर देंगे। सैटरडे को टेस्ट होगा, ऐसे मजा नहीं लेने देंगे। हाँ, पढ़ना है तो पढ़ना है, नाम करना है, टॉप करना है, बिना परीक्षा दिए पास होके छाती नहीं ठोकना है हम तो ऐसे पास हो गए। हाँ, नहीं तो कुछ होगा नहीं जिंदगी में। ईमानदारी से पढ़ना है। दीक्षा शर्मा आ रहा समझ में? रवि सौरभ बच्चा तुम सो लो थोड़ी देर अभी। कृष्णा पटेल, रोहित शर्मा, देखो तो ये चीज़ें तुम समझ गए ना। इसके बाद हम बात करते हैं इंटीजर नंबर, जो इस चैप्टर का मुख्य मुखिया है, प्रमुख है। जैसे घर में दादा होते नहीं है, बहुत गरी आते हैं, कब लौंडे सुबह से बैठा है, भैंसी के पानी नहीं पिया है, हम्म बोलते हैं कि नहीं दादा लोग। तो जो इंटीजर है ये तो हो गया, जो इसमें इस चैप्टर का दादा है, मुखिया है, वो है रेशनल नंबर, क्योंकि सारा पार्ट रेशनल नंबर पर ही है। देखो समझो, अब हेडिंग डालो, अब हेडिंग डालो रेशनल नंबर। रेशनल नंबर सही बोल रहा हूं मैं, प्राकृतिक संख्या, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि शादी अगर करने जा रहे हो, अभी तो फिलहाल छोटे हो, अरे कभी कभी होवे करेगी, तो अब बात सब आगे बढ़ गई है, अब बारात का टाइम हो चुका है, हाँ तैयार हो जाओ। चलो अब क्या पढ़ेंगे, रेशनल नंबर लिखो। आ, इनके बारे में थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन करना है। रेशनल नंबर ध्यान से देखना बच्चा, इनको बोलते हैं परिमेय संख्या। हिंदी इंग्लिश दोनों में बताएंगे, भागना नहीं। अगर पढ़ना है, सीखना है तो, नहीं सीखना है तो कोई बात ही नहीं है, भगवान ही मालिक है तुम्हारे। चलो अगला क्या है, इरेशनल नंबर। ये दोनों सीखेंगे एक साथ में, इरेशनल नंबर। तो देखो बच्चों, रेशनल नंबर क्या होती हैं, वो संख्याएं, वो संख्याएं जिन्हें हम p अपान q के फॉर्म में लिख सकते हैं, वो रेशनल नंबर होती हैं। अभी जैसे ही एक्सरसाइज 1.1 शुरू होगा बेटा, वैसे ही तुमसे रेशनल नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे कक्षा नौ की एनसीईआरटी गणित का एक्सरसाइज 1.1 यानी प्रश्नावली 1.1 शुरू होगा, वैसे रेशनल नंबर का क्वेश्चन है। तो समझो, इधर समझो, राम प्रताप कुमार बच्चा पढ़ लो। हाँ देखो इधर जो फालतू कमेंट कर रहे हैं भाई, टेक्निकल टीम आप लोग ब्लॉक करो इन्हें, फटाफट इन्हें ब्लॉक करो, देर ना करो, हटाओ इन्हें यहाँ से। चलो, तो वो संख्याएं जिन्हें पी अपान क्यू के रूप में हम लिख सकते हैं वो रेशनल नंबर होती हैं। अब आप कहोगे पी अपान क्यू के रूप में लिखने का मतलब क्या है? देखो बच्चा, जैसे मैंने लिखा पाँच, तो हम पाँच को, हाँ इसमें एक कंडीशन है, वो कंडीशन भी आप लोग इधर सुन लो। पी अपान क्यू के रूप में लिख सकें, लेकिन ऐसे लिखो वेयर मतलब जहां Q does not equal zero, P equal zero, ये हो सकता है, ठीक है, ये पॉसिबल है, पी जीरो हो सकता है, लेकिन Q does not equal zero. आप यहाँ पे समझ गए ना कुछ? अभी धीरे धीरे क्वेश्चन एक्सप्लेन करेंगे तो आपको सब क्लियर हो जाएगा, टेंशन बिल्कुल मत लो तुम। लेकिन करना क्या है, समझो, टाइम दो, रुको, सब आएगा। दीक्षा शर्मा, जनीस यादव, आ रहा ना बच्चा, अजय कुमार, सुजीत विक्टर, ठीक है। देखो तो वो नंबर जिसे हम पी अपान क्यू के फॉर्म में लिख सकें वो क्या होता है? हाँ, वो क्या होता है? वो रेशनल नंबर होता है। कुछ तो नालायक ऐसे पैदा हो गए हैं जो कि इनके माँ बाप की गलती से पैदा हो गए, मुझे लग रहा है। हाँ, अब ये आकर के उस गलती की सज़ा मुझे दे रहे हैं, इनको मैं क्या करूं, कहाँ फेंक दूं इन्हें बताओ। हाँ, मतलब काम गलत वो करे, झेलूं मैं। देखो इधर, ये समझ गए। जैसे अगर कोई भी नंबर आप ले लो पाँच, ये रेशनल नंबर है। ये रेशनल नंबर कैसे है? क्योंकि इसे हम फाइव अपान वन लिख सकते हैं, जो कि पी अपान क्यू का फॉर्म है। क्या है? पी अपान क्यू का फॉर्म है। कोई भी नंबर आप बताओ तो मैं उसके बारे में एक्सप्लेन करूं, यहाँ पे समझो। जैसे अगर मैंने लिखा वन पॉइंट फाइव, तो क्या ये रेशनल नंबर है या नहीं है? बोलो यस या नो। ये रेशनल नंबर है या नहीं है? तो बच्चा देखो ये रेशनल नंबर है। अब लेकिन तुम्हें छोटा छोटा जोड़ घटाना गुणा भाग आना चाहिए, ऐसी बात नहीं है कि भाई वो ना आए। हाँ, अब तुम दशमलव से भिन्न में बदलना नहीं जानते हो तो फिर नहीं समझ पाओगे, इतना तो तुमको आना ही चाहिए। यहाँ पे समझो 1.5 ना, तो बच्चा 1.5 को हम लोग लिख सकते हैं पंद्रह बटा दस। पंद्रह बटा दस मतलब क्या है? ये पी अपान क्यू का फॉर्म है। पी अपान क्यू का फार्म, वो सॉरी फॉर्म का मतलब, रूप का मतलब ये है कि उसे हम बटे में इस तरह से डिनोट कर सकें। तुम लोग फिर ये कहोगे कि गुरुजी फिर ये बताओ कौन सी ऐसी संख्या है जिसमें पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं। हाँ, ये भी तो कहोगे ना तुम भाई, सबको तो तुम बता दे रहे हो कैसे ऐसे है, तो कौन सी संख्या है जिसको नहीं लिख सकते हैं? यहाँ पे देखो, जैसे अगर मैंने लिखा 99, ये रेशनल नंबर है कि नहीं? सभी बोलो यस या नो।
बोलो पप्पू कुमार बताओ, रेशनल नंबर है या नहीं है? सौरभ बिल्कुल एक घंटा होगी पढ़ाई, हंड्रेड बच्चे के ऊपर रहने चाहिए। क्लास शेयर करो, सभी साथी लाइक करो, एक घंटे से ज़्यादा पढ़ाएंगे, लेकिन क्लास में सौ बच्चे कम से कम होने चाहिए, हंड्रेड। शेयर करो खूब दबा के और चैनल सब्सक्राइब करो, सेशन को लाइक करो, एक घंटे पढ़ाएंगे, सबको समझ में आएगा, गारंटी हमारी होगी। लेकिन पूरा टाइम पढ़ना तब। यहाँ भैया भाभी के ससुरारी नहीं आया हो कि आए देख के चले गए, मुंह दिखाई नहीं मिलेगी, पढ़ना पड़ेगा। देखो बहुत अच्छे नीतीश, शिवा, एक ही बार कमेंट आएगा पंद्रह सेकंड में। सोचो कि हम आठ बार यस यस बोल दें, बड़ा फास्ट है तो नहीं आएगा। हम मैंने जैसे नहीं करते दो लाख चार लाख बच्चों को, ठीक है। तो बच्चा ये रेशनल नंबर है क्योंकि इसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं। इसे पी अपान क्यू का रूप का मतलब ये हुआ, ठीक है। एक चीज़ और समझो, आप कहोगे फिर गुरुजी रेशनल नंबर सब जब है ये है तो ये बगलिया पड़ोसी को काहे रखे हो, ये क्या है, इनके बारे में क्या जानते हो फिर? समझो समझो, जैसे अगर कोई नंबर वर्गमूल में दी गई, ओ सॉरी रूट में दी गई है, चाहे वो क्यूब रूट में दी गई है या स्क्वायर रूट में दी गई है, तो वो रेशनल नंबर नहीं होती है बच्चों। कैसे? जैसे देखो आप इधर साइड में मान लो अंडर रूट सेवन, सभी बताओ क्या ये रेशनल नंबर है या नहीं है? बोलो। सिद्धार्थ सिंघानिया बच्चा पढ़ लो बाबू। हाँ, सुबह दस से शाम तीन बजे के बीच फ़ोन किया करो, दस से तीन, उसके बाद बात नहीं होगी। बोलो हाँ या ना, ये रेशनल नंबर है हाँ या ना? चलो बताओ बच्चों, ये रेशनल नंबर नहीं है, ये इरेशनल नंबर है। अब तुम कहोगे काहे नहीं है, इधर ही तो तुम वन लिख लिख के कुल बना दे रहे थे, तो का दद्दू के नीचे वन नहीं लिख सकते हो? हाँ, हम इनके नीचे वन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, लेकिन इसका जो वर्गमूल है अगर हम इसे इसके बराबर करें तो बोलो है ये बराबर? नहीं, ये does not equal P upon Q, ये पी अपान क्यू के रूप बराबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सेवन का जो वर्गमूल है एक पूर्ण संख्या नहीं आएगा। आप कहोगे पूर्ण संख्या क्या है? तो हमारे दादा हो, जब क्लास शुरू करें तो सबसे पहले पूर्ण संख्या बताएं ना, हाँ बताए थे ना होल नंबर सबसे पहले, अब बीच में वही सब आएगा तो तुम ऐसे मुँह ताकोगे इसे, हाँ इसलिए बोल रहे थे कि शुरू से पढ़ लो। चलो ये समझ गए बच्चा, ये रेशनल नंबर नहीं है। तो कुछ लोगों के दिमाग में एक खोपड़ी में बैठ गया कि भैया मिल गया मिल गया, जिसमें चिन्ह लगा होगा वर्गमूल का वो रेशनल नंबर नहीं है। अरे गधों ऐसा है नहीं, अभी तुम नहीं जाने, जिसमें वर्गमूल का चिन्ह लगा है वो भी रेशनल नंबर होती है। कैसे? देखो इधर, इधर देखो, इसको थोड़ा और ऊपर लिख देना हम, यहाँ समझो, आ, यहाँ समझो, इसको सब मिटाओ, जो पढ़ने वाले थे वो समझ गए, स्क्रीनशॉट ले लो वीडियो पीछे करके।
आप हमारी प्रीमियम क्लास भी ज्वाइन कर सकते हो फीस जमा करके, उसमें आपको बहुत बेहतर तरीके से काफ़ी कुछ मिलता है। लेकिन ये तो फ्री है, हर दिन शाम को सात बजे फ्री देखो, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लो, बस कुछ नहीं लगने वाला है। Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना, हाँ? डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ क्लास दी जाती है, शेयर होती है। चलो तो बच्चों, जैसे अंडर रूट ट्वेंटी फाइव लिखा ना, ये एक रेशनल नंबर है, बोलो हाँ या नहीं? अंडर रूट ट्वेंटी फाइव एक परिमेय संख्या है। पूजा यादव आ रहा समझ में? लुकिका, सचिन, अंजलि, सबको आ रहा है ना? रॉक लेटेस्ट बच्चा पढ़ लो बाबू, पढ़ लो राजा, पढ़ लो, नहीं तो तिया देंगे पकड़ के। हाँ पढ़ लो। देखो ये रेशनल नंबर है, पता है क्यों है? क्योंकि इसका जो वर्गमूल है, इसका जो स्क्वायर रूट है वो फाइव होगा, प्लस माइनस फाइव, और फाइव को हम लिख सकते हैं five upon one, then we can write five upon one equal P upon Q. ये क्या है? दोनों बराबर है। बात समझ में आई ना? तो ये क्या होगा? ये परिमेय संख्या है। हाँ समझ गए हो ना? जैसे अगर कोई भी नंबर लिखा है, मान लो हंड्रेड, ये भी क्या है? रेशनल नंबर है। तो कुल मिला के यहाँ पर आपको मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि कक्षा नौ में हो, अभी दस में जाओगे फिर रेशनल नंबर पढ़ोगे, ग्यारह बारह में जाओगे फिर रेशनल नंबर पढ़ोगे, तो एक के दिन में सब पढ़ा देंगे तो हजम नहीं होगा। जैसे मान लो पड़ोस में शादी पड़ी है तो कहावत सुने हो ना, आन का दाना चपक के खाना मर जाना परवाह नहीं। हाँ तो उतना नहीं खिलाएंगे कि तुम्हें हजम ना हो, मतलब ये कि ज़्यादा नहीं पढ़ाएंगे कि तुम सब भूल जाओ, बस जितना तुम्हारे काम का है इसमें उतना ही पढ़ाएंगे। फिर कक्षा दस में भी पढ़ाएंगे, इसके ऊपर थोड़ा लेवल बढ़ाएंगे, कक्षा ग्यारह में उसके ऊपर, बारह में उसके ऊपर, फिर बारह में तुम्हारा लगभग कंप्लीट टॉपिक इसका जो भी डिटेल है पढ़ लोगे। समझ गए ना? चलो देखो समझो। सोनम, सोनम राय आ रहा समझ में? दीपा पांडे, सत्येंद्र, चलो देखो समझ गए। तो बच्चों कुल मिला के ये जान लो कि जिस संख्या का वर्गमूल कंप्लीटली ना निकल सके वो क्या है? इरेशनल नंबर है। वर्गमूल या घनमूल दोनों हो सकता है। जैसे देखो अगर यहाँ पर हम ये लगा दें, मान लो यहाँ पे घनमूल का चिन्ह लगा है और ये सौ, अब देखो ये इरेशनल नंबर है। क्या है ये? इरेशनल नंबर है, क्योंकि ये घनमूल का चिन्ह है। बच्चा घनमूल और वर्गमूल के चिन्ह में अंतर जानते हो? कौन कौन जानता है बोलो? जो जो घनमूल वर्गमूल के चिन्ह में अंतर जानता है ए लिख के कमेंट करे दो बार, ए, ए फॉर एप्पल जानते हो?
तो इसका जो घन मूल है एक पूर्ण संख्या नहीं आएगी, मतलब जो भी आएगा दशमलव दशमलव में आएगा, बड़ा लंबा चौड़ा। तो ये क्या है, ये बच्चा इरेशनल नंबर है। ये does not equal P upon Q, ये पी अपान क्यू के बराबर नहीं है, ये भी पी अपान क्यू के बराबर नहीं है, लेकिन इसका हंड्रेड का निकालेंगे अगर वर्गमूल तो दस आएगा, और टेन को हम लिख सकते हैं ten upon one and equal P upon Q. इस कारण से ये क्या है, रेशनल नंबर है, ये क्या है, इरेशनल नंबर है। इनकी कहानी बहुत बड़ी है, बस मैं कक्षा नौ में इतना ही पढ़ाऊंगा क्योंकि इससे ज़्यादा तुम हजम नहीं कर पाओगे। हम्म, और कोई चीज़ हजम नहीं होता तो क्या होता है जानते हो, ऊपर या नीचे से निकल जाता है, तो निकलने ना पाए इसलिए मैं इतना ही पढ़ाऊंगा इसमें। चलो आगे। तो देखो आप सोच रहे होंगे बीच बीच में काहे बोलते रहते हैं, देखो कुछ बच्चे इसमें सोने लगते हैं, उनको सिर्फ मज़ा चाहिए, हाँ तो थोड़ा मज़ा आ जाती है तो फिर वो फिर जग जाते हैं, फिर सीखने लगते हैं, धीरे धीरे बाद फिर मुरझाने लगते हैं, क्योंकि मैथ में बहुत नींद आती है, मस्त है ना, बहुत मस्त नींद, नींद आती है ना। चलो देखो तो ये हो गया, आप समझ गए। तो बच्चों आप लोग ये बताओ इसमें कौन-कौन किताब लिया है, बुक लिए हो कि नहीं तुम लोग? बहुत गर्मी हो रही एकदम छप्पड़ फाड़, इतना समझ लो, बिना एसी के यहाँ ज़िंदगी मुश्किल है। हम्म, मतलब खड़े खड़े पिघल जाएंगे। पानी पिए एक बोतल सब निकल गया पसीना में, फटाई सूख गई फिर। चिल्ड्रन टीचर बहुत अच्छा गुरुजी, वेरी गुड, राम राम। चलिए तो अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे समझिए, आ, ये सब आप लोग लिख लो, थोड़ा सा मैं पानी मंगा लेता हूँ। हाँ कोई जाना नहीं, मैं पानी मंगा लेता हूँ बस, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे, जाना नहीं कहीं। चलो जितेन पानी ले आओ इसमें थोड़ा सा, ठीक है नहीं रख देंगे। हाँ चलो फिर भाई आगे बढ़ें। ओके आ रहा समझ में रघुवीर जी? देखो आप सभी पहले बुक खोलो, चलो फटाफट किताब खोलो। और जिनके पास किताब नहीं है ना बच्चा, किताब ले लो एनसीईआरटी वाली, एनसीईआरटी ले लो। हाँ लल्लू पंजू प्रकाशन से ना बोलना कि हमें ये प्रकाशन लिए हैं, फलाने के लिए हैं, फलाने के धमाके के लिए हैं। जो मेन एनसीईआरटी होती है वो किताब लेके आओ। एनसीईआरटी जो बुक होती मेन, उसमें देखोगे ना तो सिलेबस वही है जो तुम्हारे Bihar board, UP board, MP board में है, वही है एनसीईआरटी में। पहला क्वेश्चन कोई पढ़ेगा? हम्म पहला क्वेश्चन कोई पढ़ेगा? देखो बच्चों आप किताब में आ जाओ, किताब में आ जाओ भाई, समझो। एक्सरसाइज 1.1, स्याही बहुत महंगी है, हम पूरा एक्सरसाइज नहीं लिखेंगे, इतना ही लिखेंगे बस। क्वेश्चन नंबर पहला।
कुछ भी गेम्स सर मेरा नेट ख़त्म। अच्छा तुम जाओ, जाओ पानी पी के सो जाओ। चलो सबसे पहला जो है बच्चों, मैंने इंट्रोडक्शन बता दिया। अब इसमें है कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, बताओ। अभी अभी मैं पढ़ा रहा था ना तुमको कि रेशनल नंबर इरेशनल नंबर ना, पहला क्वेश्चन पूछ लिया कि क्या शून्य परिमेय संख्या है, बोलो हाँ या नहीं, बोलो हाँ या नहीं। ये फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या शून्य एक परिमेय संख्या है, इसका आंसर बोलोगे यस, यस। इसका आंसर क्या लिखोगे, यस, हाँ। Zero is a rational number because we can write या रिप्रेजेंट वगैरह जो भी इंग्लिश में आप लोग लिख लोगे सीबीएसई वाले, zero equal P upon Q, क्योंकि हम जीरो को लिख सकते हैं बच्चों जीरो अपान वन इक्वल क्या लिख सकते हैं, पी अपान क्यू। कुछ लोगों के दिमाग में भर गया होगा कि गुरुजी तू तो बताए रहे कि जीरो होबे ना करे कहीं नीचे ना। तो बच्चों मैंने ये बताया था बाबू कि Q does not equal zero, Q का मान जीरो नहीं हो सकता है, यानी तुम इसको वन अपान जीरो ऐसे नहीं लिख सकते हो, ये गलत है, ये गलत है, ये नहीं कर सकते हो। लेकिन शून्य ऊपर हो सकता है, नीचे नहीं। रश्मि कुमारी आ रहा समझ में? हाँ सबको समझ में आ रहा ना? फटाफट छाप लो। और जितने भी नए बच्चे जुड़े हैं चैनल सब्सक्राइब नहीं करें, सब्सक्राइब कर लो तुरंत जल्दी से, बिल्कुल फ्री क्लास चलेगी यूट्यूब पे। चैनल तुरंत सब्सक्राइब करो फटाफट, देर ना करो और सेशन को लाइक करो, हर कोई लाइक करो तब आगे बताएंगे। जल्दी करो, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत गर्मी हो रही है एकदम छप्पड़ फाड़, ऊपर से पी रहे हैं सब निकल जा रहा नीचे से पसीना में, पसीना बहुत तेज हो रहा है। प्रीति सिंह अपने बीएफ को भी लाइव पे बुला लिए हैं, बहुत अच्छा की हो तुम तो, कमाल की हो, चलो अच्छी बात है भाई, तुम लोग भी बुला लो। हाँ नाइन्थ में हो तुम, पढ़ाई चाहे ना जानो लेकिन बीएफ जीएफ जरूर जानोगे। हम्म, नंबर सिस्टम तो ना समझ में आया होगा तुम्हें क्या है, लेकिन बीएफ हर कोई जानता होगा, कक्षा पाँच में वो भी जानता है। हाँ भाई छोटी सी होती है। चलो देखो जीरो एक परिमेय संख्या, ये हो गया इसका आंसर। हाँ आगे कह रहा था कि क्या इसे आप पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जहां पी और क्यू पूर्णांक हैं और Q does not equal zero, ये हो गया, ठीक है, पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा एक बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है बच्चों, इसे मैं कई बार पढ़ाया हूँ, बार बार पढ़ाता रहता हूँ। यहाँ पे समझो, तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या ज्ञात करना है। क्या करना है? तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या ज्ञात करना है।
संख्या ये हो गया इसका आंसर। हाँ।
चलो अगला क्वेश्चन लिखो दूसरा। जो किताब नहीं लिए हैं बच्चा एनसीईआरटी की बुक ले लो, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं? तो अगला समझो, बहुत ही प्यार से समझो, और हाँ कमेंट के पीछे ना पड़ा करो, क्योंकि हम कभी-कभी किसी का कमेंट नहीं पढ़ते हैं, समझ रहे हो ना? हम हर दिन सबका नाम ही नहीं पुकारेंगे। हम्म, तो कमेंट के चक्कर में ना पड़ा करो, समझो। अगला क्वेश्चन समझो, इसको पहले लीपने दो। देखो समझो, ये बताओ मुझे कि किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती हैं, बताओ। क्वेश्चन दूसरा, तीन और चार के बीच छह परिमेय संख्याएं, कितनी? छह परिमेय संख्या ये बताना है बच्चों। तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या आपको बताना है। तो आपको मैं एक चीज बता दूं, यहाँ पे समझो, आरती रोआ जी पढ़ लो, हाँ, जिनको जल्दी थी वो चले गए कहाँ, ऊपर, इसलिए धीरे धीरे पढ़ो, जल्दी ना करो। चलो ये जान लो कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्या होती है। कितनी होती है याद रखना, कभी नहीं भूलना। कुलविंदर कौर बहुत अच्छे, वेरी गुड, आप तो एक फेवरेट स्टूडेंट हैं हमारे। अगर दो बच्चे पढ़ते हैं तब भी भाई कुलविंदर कौर पढ़ाई करते हैं, अगर 200 बच्चे पढ़ते हैं तब ये पढ़ाई करते हैं। इनको ये नहीं देखना है कि दो ये लोग हैं, कुछ तो ऐसे नालायक होते हैं, क्या कहते हैं, अरे दो ये लोग तो पढ़ रहे हैं। अरे गधों, जब वैकेंसी आती है, नौकरी मिलती है ना, भरते 10 लाख हैं, नौकरी 100 लोगों को मिलती है। तो जब 200 लोग पढ़ रहे हैं तो नौकरी दो ही लोग को मिलेगी ना, सबको थोड़ी मिलेगी, क्योंकि वही वास्तव में पढ़ रहे हैं सही सही के। चलो देखो इधर, तीन और चार के बीच में अनंत परिमेय संख्या है। कुछ लोग कहेंगे मास्टरवा गलत पढ़ा होता है, तीन और चार के बीच में तो कुछ हो नहीं करता, मेरे गुरुजी पढ़ाए रहे, अब एक बीच में अनंत संख्या कहाँ से लाके ठूंस दोगे? हाँ देखो, अब अगर इनसे हम कहें कि बच्चा तीन और दस के बीच में कितनी संख्या है, तो कहेंगे हाँ आप सही बोल रहा है। तीन और दस के बीच में चार पाँच छः सात आठ नौ छः संख्या होगी। हाँ ये कहेंगे इसके बीच में छह संख्या होगी। हाँ तुम्हारी बात सही है। इसके बीच में छः क्या होगा भाई? इसके बीच में छः पूर्ण संख्याएं होंगी। हाँ छः क्या होंगी? पूर्ण संख्याएं होंगी, होल नंबर होंगी छः। इनके बीच में कोई भी होल नंबर नहीं है, कोई भी पूर्ण संख्या तो नहीं है, लेकिन परिमेय संख्या है। बिकॉज़ परिमेय संख्या पूर्ण संख्या से अलग है। हाँ देखो समझो, मजा आ रही ना, बहुत मजा आएगी, बस पढ़ते रहो। ये देखो इतनी मजा क्यों आ रही, क्योंकि चैप्टर बहुत आसान है। अभी नौवां चैप्टर पढ़ा रहे थे ना चतुर्भुज वाला, तो उसमें पच्चीस लोग पढ़ रहे थे क्योंकि उसमें खोपड़ी नाच रहा था। आसान चैप्टर पढ़ाएंगे तभी भीड़ बढ़ेगी, मुझे मालूम है। जहाँ मैं स्टैंडर्ड पढ़ाने लगा, चैप्टर आठ नौ के ऊपर गए, तहाँ तुम सब लोग निकल लोगे, क्योंकि तुम्हें पढ़ना ही नहीं है। चलो देखो आगे समझो। तो अब हम बात करते हैं मेन क्वेश्चन पे, नहीं तो तुम लोग निकल लोगे, कहोगे यार ये तो फालतू टाइम बिता रहा है, हाँ? ज़्यादा ना बताएं तभी अच्छा है, जैसे तुम्हें समझना वैसे बताऊं। तो बच्चों एक चीज़ याद रखना कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। कितनी होती हैं? अनंत होती हैं। तो यहाँ पर इस तरह के सवाल का तरीका जान लो, दो तरीका होता है, मैं दोनों मेथड बताऊंगा, दोनों सुन लो। पहला एक तरीका होता है कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालने के लिए ये सूत्र लगाओगे। सूत्र होता है A plus B upon two, लेकिन ये सूत्र आप हर जगह नहीं लगाओगे, मैं बता रहा हूँ कहाँ लगाओगे, समझो। पुष्पा तिवारी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, पढ़िए। सभी बच्चे चैनल सब्सक्राइब कर लो, तुरंत देर ना करो, जिनको भी पढ़ाई करना है, ठीक है, तुरंत सब्सक्राइब कर लो भैया बाबू, तभी मज़ा आएगी, नहीं तो मज़ा नहीं आएगी। तुरंत कर लो फटाफट, देर ना करो। चलो तो ये फार्मूला कहाँ लगाओगे मैं बता रहा हूँ, थोड़ा सा मुझे देखने दो कि कुछ अच्छा चल रहा है कि नहीं है। हम्म ठीक है, कुछ भी गेम्स पढ़ लियो तो तुम निकल लो ना, हाँ निकल लो, चलो जाओ कहीं देखो समझो कुछ, देखो समझो। आ, क्या बोल रहे थे इसमें हम, तीन और चार के बीच में परिमेय संख्या निकालने के लिए सूत्र लगाओगे। तो बच्चों जहाँ पर ए मतलब पहली संख्या यानी तीन, बी मतलब दूसरी संख्या ये दो, तो इनके बीच की जो पहली संख्या आ जाएगी क्या हो जाएगी, सात बटा दो। क्या हो जाएगी बच्चों, सात बटा दो। क्वेश्चन हम नीचे लिख लेता हूँ, इसका हल जो है मेन यहाँ पे समझो, समझते चलो, मैं सारा तरीका बताऊंगा। देखो यहाँ पे तो तीन और चार इसके बीच में हमें क्या निकालना था, छह परिमेय संख्या। हाँ तो बच्चों पहली परिमेय संख्या कितनी हो गई हमारी, सभी बताओ। फर्स्ट रेशनल नंबर कितना आया, सेवन अपान टू। कितना आया, सेवन अपान टू, है ना। चलो आगे देखो समझो, ये हो गया पहला। अब एक तो निकल गया, अब हम दूसरा रेशनल नंबर लगा निकालेंगे, फिर यही सूत्र लगाएंगे, लेकिन इस तरह से थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। ये मैं अभी पहला तरीका बता रहा हूँ, अभी एक और तरीका बताऊंगा, ठीक है। ये पहला तरीका है, तुम समझते चलो बस, बिल्कुल टेंशन मत लेना। चलो।
तो बच्चों इसमें अगली परिमेय संख्या कितनी निकालोगे, क्योंकि हमें छः निकालना है। तो अब इसको ए मान लो और इसको बी मान लो, तो बच्चा ये हो जाएगा तीन धन ये सात बटा दो नीचे दो। इसको हल करो। इस तरह से आप एक एक परिमेय संख्या निकालोगे, एक एक निकालोगे और बढ़ता जाएगा। आ, ये बताओ दिख तो रहा है ना पूरा? थोड़ा सा और जूम कर दूं क्या? वैसे क्लियर दिख रहा होगा। हाँ थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ, चलो। आ, लगे हाथ थोड़ा और बड़ा हो जाए, काहे को दिक्कत। चलो समझो, समझो यहाँ पे। तो इनको जोड़ो, तो बच्चों इन्हें हम जोड़ लेंगे, दो तिहाई ये हो जाएगा छः, और छः और सात कितना हो जाएगा तेरह, तेरह बटा दो और बटा ये दो और बटा एक, फाइनल में हो जाएगा तेरह बटा चार। कितना हो जाएगा कोई बताया? थर्टीन अपान फोर। तो बच्चों अभी हमें कितनी परिमेय संख्या मिली? अभी हमें सिर्फ दो परिमेय संख्या मिली। इस तरह से हम लगाएंगे तो हमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। इस तरह से आप सारा निकाल लो, समझ गए ना बच्चों? तो एक बार आप क्या करोगे फिर आप अब इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, हाँ, फिर एक बार तुम इसको ए मान लो और इसको बी मान लो, हाँ, एक बार इसको ए मान लो, इसको आ, इसको वाले को बी मान लो, ऐसे ऐसे करके छह परिमेय संख्या निकाल लोगे। बोलो निकाल लोगे ना? तो चलो मैं दूसरा तरीका बताता हूँ अब। अब दूसरा तरीका समझो, दूसरा तरीका सेकेंड मेथड समझो। सेकेंड मेथड में क्या करते हैं बच्चों, आ, थोड़ा सा समझो, हाँ चलो समझो। देखो सेकेंड मेथड, मैंने चैट का जो वो सिस्टम था बंद कर दिया है, तुम देखें कितना गंद मचाते हो। चलो एक बार देखो आओ तो भाई, हाँ क्या कोई जानता है सेकंड मेथड इसका क्या होगा? जानते हो कि नहीं? देखो उसमें क्या करते हैं बच्चों, उसमें थोक रेट में निकलता है, ये फुटकर था, समझ गए ना, ये फुटकर था, उसमें थोक में निकलता है। किसमें? थोक में। हाँ देखो थोक में कैसे निकलता है वो भी समझ लो, समझो इधर साइड में। इसमें क्या करते हैं, दोनों संख्याओं को पहले लेते हैं, उनको सामने रखते हैं, देखते हैं उनको।
जैसे पहली संख्या क्या है तीन, दूसरी संख्या कितना है चार। तो इनको मैंने ले लिया, आप समझो, दिख तो रहा है ना आपको कि कम दिख रहा है, सही दिख रहा है ना बच्चों? देखो तो इनको सबसे पहले हम भिन्न के रूप में लिखेंगे तीन बटा एक, इन्हें चार बटा एक, इनके हर बराबर हैं। अब इन्हें हम सोचो कि अगर दो से गुणा कर दें तो ये छः हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा, कुछ ज़्यादा खासा फर्क नहीं पड़ेगा। अगर इन्हें पाँच से गुणा कर दें तो ये पंद्रह हो जाएगा, बीस हो जाएगा। हमें छः परिमेय संख्या निकालना है। अगर हम छः से गुणा कर दें तो ये छः त्रिक अठारह हो जाएगा, ये छः चौक चौबीस हो जाएगा। अठारह और चौबीस के बीच में मुझे नहीं लगता छः संख्या होगी, कि होगी उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, पाँच ही होगी। तो हमें जितनी संख्या निकालनी है बच्चों उससे एक अधिक करके क्या करेंगे, गुणा करेंगे। समझ में आया ना? सौरभ मौर्य बच्चा चलती है कितने घंटे? एक ही घंटे चलती है, आठ बजे तक चलेगी। कितने बजे तक? आठ बजे तक चलेगी। आवाज़ कम आ रही क्या मेरी? हाँ आवाज़ तो ठीक है ना बच्चों? चलो तो हम इसमें ऊपर नीचे सात से गुणा करेंगे। अभी तक हम ट्राई कर रहे थे कि किससे करेंगे। तो बच्चों ये हो जाएगा इक्कीस और ये हो जाएगा सात और ये हो जाएगा अट्ठाईस, ये हो जाएगा, हाँ ऊपर नीचे किससे गुणा करना है? सात से करना बाबू, सात। तो हमारी जो परिमेय संख्याएं हो जाएंगी वो क्या होंगी, चलो बताओ। अब हमारा जो नंबर हो गया ट्वेंटी वन और अपान सेवन और ट्वेंटी एट अपान सेवन, अब हमें इसके बीच में छह परिमेय संख्याएं लिखनी है। तो हम चलो लिख सकते हैं ना ट्वेंटी वन अपान सेवन, नीचे लिख लेना तुम, लिखो। अतः अतः अब हम इक्कीस बटा सात और अट्ठाईस बटा सात के बीच छह परिमेय संख्या निकालेंगे, ठीक है। ट्वेंटी एट अपान सेवन, ठीक है, सब ठीक है। तो बच्चों आ, ये हमने लिख लिया ट्वेंटी एट अपान सेवन। इसके बीच की जो छह परिमेय संख्याएं होंगी कुछ इस तरह से होंगी। पहला बाईस बटा सात, तेईस बटा सात, चौबीस बटा सात, हाँ, फिर अगला पच्चीस बटा सात और छब्बीस बटा सात, कितना हो गया पाँच ना, और ये सत्ताईस बटा सात। समझ गए ना, सभी समझ गए? ये क्या हो जाएगा सत्ताईस बटा सात। ये इतनी क्या हो गई आपकी, इन दोनों के बीच में छह परिमेय संख्याएं हो गई। तो ये था आपका तरीका, समझ गए ना प्यारे बच्चों? हाँ समझ गए कि नहीं? चलो इसको तुम्हें मैं और दिखा देता हूँ, आगे देख लो इसको, हाँ ध्यान से देखना, इसको मैं थोड़ा बेहतरीन तरीके से और आगे एक्सप्लेन कर देता हूँ, जाना नहीं, मैं स्क्रीन पे ले चलूंगा, कोई जाएगा नहीं, पढ़ो ध्यान से, स्क्रीन पे ले चलूंगा, जाना नहीं छोड़ के, ठीक है? नहीं जाओगे ना? चलो स्क्रीन पे चलो, दिखाता हूँ इस क्वेश्चन को मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करके तुम्हें दिखाता हूँ, थोड़ा सा रुक जाओ।
देखो अब इस तरह के जितने भी क्वेश्चन हैं मैं उन सबको तुम्हें करवा दे रहा हूँ। लो इकट्ठा ले लो, थोड़ा सा रुको, दो सेकंड रुको भैया, रुक जाओ बाबुआ, रुक जाओ ना राजा, रुक जाओ ना, थोड़ा सा रुक जाओ ना, चल भाई थोड़ा सा रुक जाओ, मैं तुम्हें स्क्रीन पे लेके चल रहा हूँ। चलो स्क्रीन पे चलो अब सभी बच्चे, और बहुत ही प्यार से समझना। देखो समझो
हैं, जैसे कि आपको पता है यूट्यूब पर PVR Study में ढाई लाख बच्चे जुड़े हैं, तो उसमें से नाइन्थ और टेंथ है और एट जो भी बच्चे अभी स्कूल लाइफ में हैं उनके ये क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं, प्राय कंपटीशन में भी आते हैं, लेकिन अक्सर वो एकेडमिक वाले पूछते हैं कि सर जब दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे।
चलो स्क्रीन पे चलो अब सभी बच्चे, देखो समझो।
बच्चों सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं आप फाइंड कर सकते हो।
जैसे कि आपको पता है यूट्यूब पर PVR Study में ढाई लाख बच्चे जुड़े हैं, तो नाइन्थ और टेंथ और एट
कितनी? इनफाइनाइट परिमेय संख्याएं, मतलब इसकी कोई लिमिट नहीं है कि आप कितनी परिमेय संख्या मतलब निकालोगे।
बहुत सारे होते हैं, प्राय कंपटीशन में भी आते हैं, लेकिन देखो समझो।
जैसे यहाँ पे 10 दे रहा है तो आप कहोगे कि 10 परिमेय संख्या कैसे होगी, तो बच्चों 10 नहीं, आप लाख, 10 लाख, 20 लाख परिमेय संख्या निकाल सकते हो दो परिमेय संख्या के बीच में। यहाँ तक कि एक छोटी सी बात अगर हम आपको बताएं तो 1 और 2 के बीच में तुम लाखों परिमेय संख्या निकाल सकते हो, लेकिन वो कैसे, क्लास को पूरा एंड तक देखना, सब समझ में आएगा। पहले हम इस क्वेश्चन की बात करें जो स्क्रीन पे है, उसके बाद फिर और ज़्यादा डिटेल में जाएंगे। देखिए साथियों, जब दो भिन्न दी गई हो इस तरह से, उनके बीच में हमें परिमेय संख्याएं निकालनी हो तो सबसे पहले हम इनको प्यार से ऐसे लिख लेते हैं। ये आपका फर्स्ट फ्रैक्शन हो गया, दूसरा फ्रैक्शन नीचे लिख लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इनके दोनों के हर अलग-अलग हैं, हर बराबर नहीं है, मतलब डिनोमिनेटर को पहले इक्वल करेंगे। इक्वल करने के लिए क्या करते हैं बच्चों, जो दूसरी भिन्न है उसका जो हर है, मतलब नीचे की गिनती, उससे पहली भिन्न में ऊपर और नीचे दोनों में गुणा करते हैं। ठीक है, ये प्रक्रिया सबसे पहले करते हैं। तो ये माइनस चार बटा ये हो जाएगा दस। इतना सबको समझ में आया। उसके बाद क्या करेंगे, पहली वाली भिन्न का जो हर है, यानी जैसे देखो इसमें पाँच है, इससे क्या करोगे, दूसरी वाली भिन्न में ऊपर नीचे गुणा करोगे। तो बच्चों जब इसको ऐसे करोगे बाबू तो ये आपका हो जाएगा पाँच बटा दस। अब यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, एक नया रूप मिल रहा है। यानी जैसे आपके पापा थे पहले, जब आप नहीं पैदा हुए थे तो लोग आपके पापा को जानते थे, आपको कोई नहीं जानता था। फिर आप भी पैदा हो गए, आ गए, अब आपके पापा बुढ़े हो गए या फिर हमारे पापा हैं बुढ़े हो गए तो वो लोग चल बसेंगे, फिर हम लोग को लोग जानेंगे। तो वैसे क्या हुआ, ये इनकी नई जनरेशन आ गई है, अब इनसे नहीं मतलब है पुराने वालों से। अब हमें इनके और इनके बीच में परिमेय संख्याएं फाइंड करनी है, मतलब प्राप्त करनी है। अगर इन्हें हम बगल बगल में लिखें कि माइनस चार बटा दस और पाँच बटा दस, इनके बीच में पाँच परिमेय संख्या निकालनी है।
तो भाई साहब आप ये दस वस तो छोड़ दो, अगर तुम माइनस चार और पाँच के बीच में दस परिमेय संख्या अंजा दो, ध्यान से देखो पहले, अभी जाना नहीं कहीं, ठीक है, जाना नहीं, पहले समझ लो पूरी बात अच्छे से, कभी नहीं भूलोगे लाइफ में, कभी ना भूलोगे, ठीक है। ध्यान से देखो, आ, इनको थोड़ा सा और इधर लिखो, उधर साइड में मुझे लग रहा है ये बाहर चले जा रहे हैं, हाँ हाँ यहाँ तक ठीक है। तो इनके बीच में परिमेय संख्या कितनी हो सकती है, जरा ध्यान से देखो। संख्या रेखा आप लोग पढ़े हो, माइनस चार, इधर माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, और फिर यहाँ आके जीरो और वन, टू, थ्री और फोर। ये हो सकता है ना, बोलो हो सकता है कि नहीं भाई? इसके बीच में संख्याएं होंगी कि नहीं? संख्या रेखा तो तुम पढ़े हो ना, जहाँ पे ये बीच में जीरो होता है, इधर साइड माइनस होता है, इधर साइड।
तो क्या ये दस परिमेय संख्या है इसके बीच में? पहले गिनो, हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, जीरो को भी मिला लिया तब भी क्या हुआ, दस नहीं हुआ ना, दस नहीं हुआ। यानी कि इनके दोनों के बीच में इतनी परिमेय संख्याएं नहीं हो सकती कि दस हो जाएं, क्योंकि हमें दस निकालना था। अब हम क्या करेंगे, देखो इसके कई मेथड हैं बच्चों, ठीक है। हम सबसे पहले वो मेथड बताएंगे जिससे आपके बुक का आंसर मिलेगा। वैसे ये कक्षा आठ की अगर किताब में देखें तो एक्सरसाइज 1.2 का ये क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर चौथा है। तो बच्चे अधिकांश उत्तर माला मिलाने के चक्कर में परेशान होते हैं, क्योंकि कुछ स्कूलों में ऐसे मास्टर साहब भी होते हैं कि वो उत्तर माला देख के कॉपी चेक करते हैं, बच्चों को गलत कर देते हैं। तो बच्चों को लगता है यार ये तो गलत है। लेकिन बच्चों किसी भी परिमेय संख्या के बीच परिमेय संख्या निकालने के लिए आपका कई तरीका होता है, उत्तर सब में अलग अलग आता है। यही एक ऐसा टॉपिक है जिसमें अलग अलग आता है, बाकी मैथमेटिक्स में आप कोई भी तरीका लगाओगे उत्तर सब में एक ही आएगा, लेकिन इसमें अलग अलग आता है। देखो पहले इसका थोड़ा गहराई से समझ लो, भागना नहीं, गहराई से इसका मतलब समझ लो। एक्चुअली इसका ये मतलब हुआ कि जैसे अगर मैं तुमसे पूछूं कि बच्चों एक और दस के बीच में कोई तीन संख्या लिखो, तो एक और दस के बीच में मैंने क्या पूछा, कोई तीन संख्या। तो मान लो कि आपका फ्रेंड राहुल ने बता दिया कि सर जी दो तीन और पाँच होगा, ठीक है, ये भी सही है। लेकिन अब उसकी फ्रेंड प्रिया बता रही कि नहीं, इसके बीच में छः नौ मतलब आठ और नौ ये भी होगा। तो भैया ये प्रिया का भी तो सही है, राहुल का भी तो सही है ना। हाँ, उसमें एक कोई दूसरा टपक पड़ा, वो कह रहा नहीं गुरुजी इसके बीच में तो भाई चार भी होगा और पाँच भी होगा, सात भी होगा। तो बताओ क्या किसी का गलत है इसमें से? हाँ, तीन लोगों ने तीन तरह बताया, क्या किसी का गलत है? सबका सही है ना। एक और दस के बीच में ये सारे गिनती हैं कि नहीं, है ना? तो ये तीन तीनों सही है ना। लेकिन अब आपके बुक में मान लो ये वाला दिया है तो कहोगे ये दोनों तो गलत है, तो गलत नहीं होता है। किन्हीं भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, तो उसके बीच का आप सब तो नहीं लिख पाओगे ना कि सारी लिख दोगे, बीस करोड़ है, लाख है, दस लाख है, तो सब लिख दोगे, आपको तो दो ये चार लिखना है ना। ये इसका मतलब होता है। चलो फिलहाल अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं। तो बच्चों देखो, जैसे ये आपका जो मिल गया माइनस चार बटा पाँच, ये जो भी मिला है, इसका अब हम करेंगे क्या, हमें क्या करना है,
हमें निकालना दस परिमेय संख्या। अगर आप देखो तो इसमें थोड़ा सा ही क्या है, गैप है। थोड़ा सा गैप का मतलब समझ रहे हो भाई, आठ परिमेय संख्याएं दोनों के बीच में निकल रही हैं, हमें दस ही निकालना है। एक मेथड तो हम ये पढ़ते हैं कि जितनी परिमेय संख्या निकालनी हो उससे एक अधिक करके गुणा कर देते हैं। जैसे हमें दस परिमेय संख्या निकालनी है तो हम क्या करें इसमें, आ, मतलब ग्यारह से गुणा कर दें, लेकिन हम ग्यारह से गुणा नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसा करेंगे तो आपकी किताब का उत्तरमाला नहीं मिलेगा। आपकी किताब किताब का जो उत्तरमाला है इस आधार पर मिलेगा। कैसे, देखो समझो, इसमें आप दो से सिर्फ गुणा करो, बस सिर्फ और सिर्फ दो से गुणा करो ऊपर नीचे दोनों में, ठीक है, दो से। एक बात ध्यान देना, चाहे जिस भी गिनती से इसमें गुणा कर सकते हो लेकिन उसी से भाग भी करना, और जिससे पहले में करना उतने से ही दूसरे में भी करना, ये कर सकते हो, इसमें कोई रोक टोक नहीं है। तो बच्चों इस तरह से आपका ये बन जाएगा दस बटा ये बीस बन जाएगा, ये बन जाएगा भाई साहब माइनस आठ बटा बीस। तो बाबू अब अगर आप देखो तो माइनस आठ और माइनस दस, इसके बीच में ढेर सारा स्पेस हो गया। अब तुम परिमेय संख्या इसके बीच में दस से ज़्यादा भी लिख सकते हो। देखो कैसे, इनको अगर हम यहाँ लिख दें, ये माइनस आठ बटा बीस और आ, इनको यहाँ पे लाके लिख दो दस बटा बीस, हमें इनके बीच की परिमेय संख्या निकालनी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम। आप मुझे ये बताओ, संख्या रेखा पढ़े हो, इसके बीच में माइनस सात बटा बीस होगा, माइनस छः बटा बीस होगा, माइनस पाँच बटा बीस होगा, माइनस चार बटा बीस होगा, और फिर उसके बाद बच्चे आगे ऐसे बढ़ते जाओ। भाई संख्या रेखा तो तुम पढ़े हो ना, नहीं पढ़े हो तो कमेंट करके बताना, संख्या रेखा वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। वैसे डिस्क्रिप्शन देखो तो आपको डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे वीडियो के लिंक मिल जाएंगे। हाँ तो देखो बच्चों ये होगा ना, ऐसे बढ़ते जाओ, हमें कितना निकालना दस। अभी हम देखो एक दो तीन चार पाँच लिख दिए हैं, क्योंकि ये आ, इसको तो गिनेंगे नहीं, इसके बीच में निकालना है। पाँच हो गया ना, तुम इधर से भी निकाल लो ना यार, ये लो नौ बटा बीस, इधर आओगे क्या होगा, घटेगा ना, आठ बटा बीस, ये सात बटा बीस, छः बटा बीस, अभी इसके बीच में और आएगा, ख़त्म नहीं हुआ, पाँच बटा बीस, चार बटा बीस, तीन बटा बीस, दो बटा बीस, ऐसे होगा ना। लेकिन हमें तो सिर्फ दस निकालना था। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो गया ना। एक और लिख लो ना इसके बीच में, ये छः बटा बीस भी लिख लो, मैंने लिख लिया है, पाँच बटा बीस लिख लो, यहाँ नहीं जगह यहाँ लिख लो ये, लेकिन आप थोड़ा दूर दूर लिखना जिससे इसके बीच में स्पेस रहे और आप आराम से लिख सको। नीचे नहीं दिख रहा है तो मैं ऊपर दिखा देता हूँ, इसके बीच में एक लिख लेना पाँच बटा बीस, ठीक है, ठीक है ना बच्चों, पाँच बटा बीस समझ में आ गया ना। तो इस तरह से करते हैं जो आपका उत्तरमाला मिलता है। तो आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना, और हाँ भाग के नहीं जाना, अभी बहुत पढ़ना है, चाहे आप क्लास एट में हो, नाइन्थ में हो, टेंथ में हो या कंपटीशन कर रहे हो, ये सब के लिए महत्वपूर्ण क्लास है बाबू, ठीक है। इस बात को तुम गौर से समझना, बिल्कुल प्यार से। देखो ये हो गया, अब तुम एक काम करोगे, वो क्या, अगर तुमसे कोई कहे कि इसके बीच की कोई तीन परिमेय संख्या लिखो, बताओ जल्दी झट से कमेंट करके बताओ, इन दोनों के बीच की कोई तीन परिमेय संख्या लिखो।
देखो बता लोगे कि नहीं? सभी बता लोगे ना बच्चे? बता लोगे ना? कोई भी तीन परिमेय संख्या लिखने को बोले तो तुम इसमें से कोई भी तीन पकड़ लो। मान लो मैंने ये ले लिया तीनों, चलो ये तीन हो गई। हाँ, आपका कोई मित्र आया थोड़ा गधा टाइप का होकर, नहीं ये तीनों होगा, तो ये भी सही है, वो भी सही है, सब सही है, ठीक है, समझ गए ना। कोई भी प्रकार का टेंशन मत लेना। अगर कोई भी कहीं भी तुमको कंफ्यूजन होगी तो कमेंट करके बता देना। नीचे देखो पूरा दिख रहा है फुल ना, आप कोई दिक्कत नहीं, नंबर वंबर हट गया ना, ठीक है। तो बच्चों इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। अगर कोई भी आपका डाउट है तो आप कमेंट करके बताना, लेकिन एक क्वेश्चन लिख लो तुम, करना उसको। हाँ चलो क्वेश्चन लिखो, एक बटा दो व एक बटा तीन के बीच के बीच पांच परिमेय संख्या बताओ। इसको हर कोई बच्चा करेगा घर से, ठीक है, कर लोगे ना बाबू? हाँ कोई दिक्कत नहीं ना, हर कोई करेगा इसको, करना जरूर, ठीक है। एक और लिख लो, तीन व पाँच के बीच में नौ परिमेय संख्या। ये दोनों होमवर्क है तुम्हारा, सब लोग करना और फिर ला करके इसी में कमेंट करना। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे फट से सब्सक्राइब कर लो, दोबारा चैनल ना मिलेगा, यूट्यूब पे खोजोगे फिर भूल जाओगे। हाँ नंबर स्क्रीन पे देखो, अभी तक दिख रहा था, वीडियो थोड़ा सा पीछे करो, नंबर स्क्रीन पे नीचे चल रहा था, नोट कर लेना। कोई दिक्कत होगी तो संपर्क करना और बने रहना हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद आपको क्लास देखने के लिए। दोस्तों में शेयर कर देना जिससे कि हर कोई पढ़ सके। जितने ज़्यादा बच्चे पढ़ेंगे उतनी ज़्यादा क्लास हम यूट्यूब पे चलाएंगे बिल्कुल फ्री, ठीक है। लेकिन बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो फिर पढ़ाते नहीं ज़्यादा हम। हाँ सारा वीडियो बना देंगे हर एक क्वेश्चन का, लेकिन तुम शेयर करना अपने दोस्तों में, सबको शेयर कर। हेलो साथियों, कैसे हो आप सभी? आ गए जल्दी से फटाफट कमेंट करके बता दो कि आप जुड़ चुके हो। बहुत से बच्चों के कमेंट आते हैं, बहुत सारे कमेंट आते हैं कि सर मेरा सवाल बताइए, आप मेरा सवाल क्यों नहीं बताते, आखिर कौन सी दुश्मनी है हमसे? तो भैया हो बाबू हो, आपसे कोई दुश्मनी नहीं है। चलिए आपके सवाल हम लेकर के आ गए हैं। देखिए इस तरह से बच्चे बहुत सारे कमेंट्स हमारे पास करते हैं। आप हमारे स्क्रीन पे आ जाओ, बिल्कुल जाना नहीं कहीं पर, बस हम आपको तुरंत सवाल दिखा रहे हैं। ये देखो इस तरह से आप देख सकते हो। आ, ये बहुत से बच्चों ने कमेंट किया है, गोलू राज ने कमेंट किया है कि जीरो और दो के बीच में तीन परिमेय संख्या बताइए, माइनस दो माइनस पाँच के बीच में। दीपक सिंह जानना चाहते हैं सात परिमेय संख्या। इधर अगर आप नीचे देख पा रहे हो तो नीचे भी आपको इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो बहुत सारे कमेंट्स बच्चों के आते हैं हमारे पास में, आ, और हम उसे क्या करते हैं, कोशिश करते हैं कि आपको हल करवाएं। चलिए फिर आपको सवाल पे लेके चलते हैं। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, कह रहा है कि एक बटा दो हुआ एक बटा तीन के बीच में दो परिमेय संख्या निकालिए। ये क्या करना है आपको, हल करके निकालना है। बहुत ही आसान है, सिंपल सा है। देखो कैसे, यहाँ पे जरा थोड़ा सा समझने की आप लोग कोशिश करो। सबसे पहले हमें उन दोनों फ्रैक्शन को नीचे लिख लेना, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिख के रखा हुआ है। इसके बाद क्या करेंगे साथियों, इनके सबसे पहले हर देखते हैं बराबर है कि नहीं बराबर है। इसका हर दो है, इसका क्या है तीन है। तो बाबू इनके हर बराबर नहीं है, तो सर्वप्रथम हम इनके हर यानी कि डेनोमिनेटर को इक्वल करते हैं। तो जो सेकंड फ्रैक्शन है उसका हर दो है ना, तो उसका दो लेकर के क्या करेंगे, मतलब उसका जो हर रहेगा उससे ऊपर वाली में ऊपर नीचे गुणा करेंगे। तो इस तरह से हमारा ये हो जाएगा एक नया फ्रैक्शन। और यही तरीका इसमें भी अपनाएंगे, ऊपर वाली भिन्न का जो हर है यानी तीन, उससे इसमें ऊपर नीचे गुणा करेंगे। ऐसा करने से ये दोनों भिन्न क्या हो जाती है आपस में, इनके हर बराबर हो जाते हैं। अब देखो तो छः छः है। अब एक मिनट आप यहाँ पर सोचो कि दो परिमेय संख्या हमें निकालनी है, तो ये बताओ भैया बाबू कि दो बटा छः और तीन बटा छः, यानी कहने का मतलब मोटा मोटा ये समझो आप कि दो और तीन, क्या इनके बीच में दो संख्याएं लिख सकते हो तुम? नहीं। सीधा सीधा अगर देखें हम एक साधारण इंसान की तरह तो कोई इनके बीच में संख्या नहीं होती है, लेकिन अगर मैथमेटिक्स की दृष्टि से देखें तो इनके बीच में संख्याएं हैं, बहुत सारी हैं। अगर परिमेय संख्या की बात करें तो अनंत है, लाखों करोड़ों हैं। लेकिन कैसे, जरा देखो। एक तो ये तरीका है कि इनके बीच में आप 2.1, 2.2, 2.3, 2.4 ऐसे लिख सकते हो, तब भी केवल 9 संख्या ही लिख पाओगे, अनंत संख्या तो नहीं लिख पाओगे। लेकिन इसका दूसरा जो मेथड है वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। देखिए, आपने पढ़ा होगा समतुल्य भिन्न, अगर नहीं पढ़ा तो कमेंट करके बता देना, मैं आपको बता दूंगा कि व्हाट इज इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, उसमें ये लगभग चीज़ें डिस्क्राइब हो जाती हैं। अब हमें क्या करना है प्रिय साथियों, इसमें हमें दो से अगर गुणा कर दें तो आप सोचो ये क्या हो जाएगा, चार, और ये कितना हो जाएगा, दो तिहाई छः। तो भाई साहब चार और छः के बीच में क्या दो संख्या है? बताओ, चार और छः के बीच में दो संख्या है? नहीं, एक ही है सिंपल तौर पे ना। अगर इसमें हम तीन से गुणा कर दें तो ये तीन दूना छः और ये तीन त्रिका नौ, छः और नौ के बीच में क्या दो संख्या है? सात आठ है। तो क्या करोगे, इसमें ऊपर नीचे आप तीन से गुणा करोगे। क्या करोगे भाई, दोनों में तीन से गुणा करोगे तो बाबू आपका ये नौ मिल जाएगा, ये अठारह मिल जाएगा, ये आपका दो तिहाई छः और ये अठारह मिल जाएगा। इस तरह से अब आपको क्या करना है, आपको छः बटा अठारह और नौ बटा अठारह के बीच में दो परिमेय संख्या फाइंड करनी है। ठीक है, चलो अब लिखो, अतः नीचे लिख लेना छः बटा अठारह व नौ बटा अठारह के बीच दो परिमेय संख्याएं इस प्रकार हैं। इतना लिखने के बाद फिर ये लिखना जो मैं लिख रहा हूँ, ये बीच में जगह छोड़ के छः बटा अठारह और नौ बटा अठारह इसको बाद में लिखना। तो भैया हो, इनके बीच में आप सात बटा अठारह लिख सकते हो, आठ बटा अठारह लिख सकते हो। ये सिंपल तौर पे हमें दो ही संख्या निकालनी थी, इसलिए मैंने इसमें तीन से गुणा किया। एक चीज़ और समझ लो, अगर इनके बीच में हमें दस परिमेय संख्या निकालनी है तब आप क्या करोगे, कोई बताएगा? जल्दी कमेंट करके बताओ, फटाफट कमेंट करो, हर एक बच्चा कमेंट करेगा। मैं सारा कमेंट देख पा रहा हूँ लेकिन मैं पढ़ूंगा नहीं नाम अभी, नहीं मैं अभी नहीं पढ़ने वाला हूँ। जल्दी कमेंट करके बताओ मुझे, समझ में आया यस या नो? आया समझ में बोलो, अगर आया तो वाई ई एस यस, नहीं आया तो नो। जल्दी लिखो, सभी लिखेंगे, एक एक बच्चा लिखेगा तभी आगे बताऊंगा। चलो हाँ देख पा रहा हूँ, ठीक है, बिल्कुल वेरी गुड।
ठीक है, चलिए वो भी बता देता हूँ। उसके पहले आप स्क्रीन पे आ जाओ पहले एक सेकंड के लिए। आ, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं जो भी आपको दिख रहा है ना भाई, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से नीचे आपके वीडियो के ऐसे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है उस पर टच करके सब्सक्राइब करें। बगल में ऐसे एक घंटी का निशान आएगा उस पर भी क्लिक करना और ऊपर ऑल नोटिफिकेशन पर सिलेक्ट करना, जिससे कि आपको सारी फ्री की क्लास मिल सके और आप भी ढाई लाख तीन लाख बच्चों की फैमिली में शामिल हो सकें। चलिए अब हम देखते हैं कि अगर इनके बीच में हमें और संख्याएं निकालनी हो, मतलब दस संख्याएं निकालनी हो, तब हम कैसे करेंगे। जरा ध्यान से देखो बच्चों, अगर इनके बीच में हमें दस संख्या निकालनी है, कितनी निकालनी है भाई साहब, दस संख्या निकालनी है बाबू, तब तरीका देखो। देखो एक बार अगर आप मेथड सीख गए ना तो सब कर लोगे, चाहे जितना करना हो जैसे भी। देखो तरीका इसमें यह है आ, कि अगर हम देखें इनके बीच में दस संख्या तो भाई साहब हो ही नहीं रही, हाँ नहीं हो रही ना। अगर हम इनको चार से गुणा करते सोचो तब, अगर इनको चार से गुणा करते तो ये आठ हो जाता और ये बारह हो जाता, तो आठ और बारह के बीच तो दस संख्या होगी नहीं। अगर मैं इनको दस से गुणा करूं तब ये बीस हो जाएगा, ये तीस हो जाएगा। बीस और तीस के बीच में भी दस संख्या नहीं है, बीस और तीस के बीच में दस संख्या नहीं है, गिन के देख लो। अगर बीस को भी छोड़ दोगे, तीस को भी छोड़ दोगे तो दस संख्या नहीं होगी, सिर्फ नौ संख्या होगी। यानी यहाँ पर ये हमें मिल रहा है, वो क्या मिल रहा है, जो हमारे हर बराबर वाली भिन्न थी वहां तक छोड़ के बाकी हम मिटा देंगे, ठीक है, बाकी हम मिटा देंगे। हर बराबर हमने यहाँ तक किया था बस, ठीक है। हर बराबर वाला आप प्रक्रिया करोगे, हर एक क्वेश्चन में करोगे। अब ये आपका नया सवाल है, ध्यान देना आप लोग इसे फिर से लिखना सब कुछ, उसी में नहीं मिटाना, हाँ हर तो बराबर करेंगे। अब देखो अगर इस तरह से कहीं कंडीशन बनती है जिनके बीच में पर्याप्त संख्याएं नहीं मिल पाती हैं, जैसे अभी अभी आपने देखा उसमें मैंने दो तीन से गुणा किया, तीन से तो मिल गया, कम बन गया, तो मैंने क्या किया, ज़्यादा से गुणा नहीं किया। अगर दस संख्याएं निकालनी है तो आप क्या करोगे, अब ग्यारह से गुणा करोगे, और ये हर एक सवाल पे अप्लाई होता है। अगर आठ संख्या निकालनी है तो आप ऊपर नीचे नौ से गुणा कर दो, सात निकालनी है तो ऊपर नीचे आठ से गुणा कर दो। लेकिन आपके एनसीईआरटी बुक वाले जो है ना, इनका आंसर मैच नहीं खाता। अगर ये तरीका करते हो सभी सवाल में, तब इनका आंसर हर एक सवाल में नहीं मैच खाता उसमें जिसमें कम से गुणा करने पे काम चल जाए। हाँ, जैसे अभी मैंने आपको करवाया था एक दो सवाल, पिछला वीडियो आप देख लेना, उसमें ऐसा ही बना था संयोग। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई, आप उसे जरूर देखना। तो इनमें ऊपर नीचे क्या करेंगे प्यारे साथियों, ग्यारह से गुणा करेंगे बाबू। इनको ग्यारह से गुणा जब तुम करोगे तो क्या हो जाएगा, ये ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा, और ये हो जाएगा छियासठ, और ये ग्यारह तीन तैंतीस, और ये छाछठ। इस तरह से आप देखो, अब लिखो अतः एक बटा तीन व एक बटा दो के बीच में दस परिमेय संख्याएं इस प्रकार हैं। अतः एक बटा दो व एक बटा तीन के बीच में दस परिमेय संख्याएं इस प्रकार हैं। लिखने के बाद में आप नीचे वाला ये लिखो जो मैंने लिखा, इनके बीच में दस संख्याएं आप बड़े ही प्यार से लिख सकते हो भाई साहब। ये देखो बाबू, ये ये देखो तेईस बटा छियासठ एक हो गई, चौबीस बटा छियासठ ये दो, ये देखो तीन, देखते जाओ बस, चार, ये पाँच, हाँ ये छः, ये सात, ये आठ, हाँ, ये नौ और ये बत्तीस बटा छियासठ, कितना हो गया? दस। बोलो हो गया कि नहीं? इस तरह से आपने दस संख्याएं निकाल लिया।